साथियों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सभी रब्बे कायनात की अमान में होंगे। आज मैं आपको एक खूबसूरत जानकारी देने जा रही हूँ। हो सकता है बहुत से साथियों को पता भी होगा। फ़िरौनों ने मिस्र पर 3300 साल तक हुकूमत की। तारीख में 33 फ़िरौन गुजरे। हर फ़िरौन को तकरीबन 100 साल का इक्तेदार मिला था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ आखिरी फ़िरौन का मुकाबला हुआ। वह पानी में डूबा और उसके साथ ही फ़िरौनों का इक्तिदार भी टूट गया। Firaun ख़त्म हो गए और रेत ने उन महलों को ढांप लिया। यह रेत के छोटे बड़े टीले बन गए। इन टीलों के बीच शहर आबाद हो गए। इन टीलों में से किसी एक के ऊपर एक छोटी सी मस्जिद बना दी गई।
अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
सन 1900 के शुरू में खुदाई शुरू हुई, तब फ़िरौन का महल रेत से बरामद हुआ। पता चला कि यह मस्जिद फिर फ़िरौन के खास दरबार के ऊपर बनाई गई थी। ये मस्जिद आज तक कायम है। ऊपर मस्जिद और नीचे फिर फ़िरौन का दरबार है। शाम सूरज डूब रहा था, किरणों के दरमियान फ़िरौन के बनाए हुए सुतून खड़े थे। सूरज की लाल किरणें दरियाए नील में घुसल कर रही थीं। धीरे धीरे अंधेरा छा रहा था। अगर आप पुराने महल की खिड़की पर खड़े हो जाओ तो फिर देखोगे फ़िरौन का महल मगरिब की अजान की आवाज़ से गूंज उठा।
अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
आपने ज़िंदगी में हज़ारों अजानें सुनी होगी, लेकिन फ़िरौन के महल में अजान की आवाज़ अपना ही सुरूर है। आप महसूस करोगे मुआज़िन की आवाज़ महल की दीवारों से टकरा कर और दीवारों पर लिखी तहरीरों को पैगाम दे रही। इस दुनिया के हर फ़िरौन का ज़वाल है, लेकिन रब्बे काबा का पैगाम दायमी है। इस दुनिया में अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाहु के अलावा हर चीज़ फ़ानी है। आप गौर करोगे तो अजान की इस आवाज़ में फ़िरौन का मुजस्समा उदास दिखाई देगा। महसूस होगा जैसे वह अपने गुजरे तकब्बुर पर शर्मिंदा है। तो याद रखिए, दुनिया में हर जालिम फ़िरौन का ज़वाल तय है। हालात से घबराएं नहीं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही खास जानकारी के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह। आप देख रहे हैं social democratic news SD24।